दोस्तों, अगर आपने अपना लर्निंग लाइसेंस बना रखा है और अब आप ये देख रहे हैं कैसे आपको लर्निंग लाइसेंस के बाद अपना परमानेंट लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना है, तो ये वीडियो आपके लिए काफी काम का होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको लर्निंग लाइसेंस बन जाने के बाद, लर्निंग लाइसेंस के 30 डेज कंप्लीट हो जाने के बाद आपको आखिर कैसे अपना परमानेंट ड्राइविंग लाइसेंस अप्लाई करना है और कैसे अपना लाइसेंस बनवाना है, उसका कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। काफी सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे लर्निंग लाइसेंस पर, पर आपको काफी कम वीडियोस मिलेंगे जिसमें आपको ये बताया जाएगा कैसे आप लर्निंग के बाद अपना परमानेंट ड्राइविंग लाइसेंस बनवा सकते हैं। तो निश्चिंत रहिए आप, इस वीडियो को देखने के बाद आप काफी आसानी से अपना परमानेंट लाइसेंस बनवा पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले हम वीडियो में आगे बढ़े, मैं एक चीज आपको और क्लियर कर दूं कि यहाँ पर लर्निंग लाइसेंस कैसे बनाना अगर आपको नहीं पता है, अगर आपने अभी तक लर्निंग लाइसेंस नहीं बनाया है तो उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब कुछ मैंने बताया है, इसका जो पूरा प्रोसेस है ऑनलाइन है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे इसका टेस्ट आपको देना है, उसके बाद कैसे अपना लर्निंग लाइसेंस आप डाउनलोड कर सकते हैं। ए टू जेड सारी डिटेल्स आपको वहां देखने को मिल जाएगी। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, साथ में इसका जो लिंक है आपको आई बटन में मिल जाएगा, तो जाकर आप वॉच कर सकते हैं। अब फिलहाल आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं केवल और केवल परमानेंट लाइसेंस के बारे में। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन में और देखते हैं कैसे आगे का प्रोसेस आपको कंप्लीट करना है।
सो गाइस, अपना लर्निंग लाइसेंस बन जाने के बाद अपना परमानेंट लाइसेंस बनाने के लिए आपको वापस इसकी वेबसाइट पर आना होगा, Parivahan dot G O V dot in. Website पर आने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पर आपको देखिए लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज दिख रही हैं, जहां पर आपको ऑप्शन मिल रहा है ड्राइवर्स लर्नर लाइसेंस। यहाँ पर आपको मोर के बटन पर क्लिक करना है। तब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने इस तरह से बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं, जहां पर सबसे पहला ऑप्शन आपको मिल रहा है अप्लाई फॉर लर्नर लाइसेंस। तो यहाँ से आप अपने लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं और यहीं से अपना लर्निंग लाइसेंस आप बनाते हैं। अगर उसका वीडियो आप देखना चाहते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर आप चेक कर सकते हैं। फिलहाल आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं apply for driving licence, learning licence के बाद कैसे अपना परमानेंट लाइसेंस या फिर ड्राइविंग लाइसेंस आप बना सकते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपको सेकंड ऑप्शन दिया गया है अप्लाई फॉर ड्राइविंग लाइसेंस, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने कुछ स्टेप्स आ रहे हैं, इन स्टेप्स को आपको फॉलो करना है। और एक चीज मैं आपको और क्लियर कर दूं कि ये जो स्टेप्स यहाँ पर दिए हुए हैं ये सभी स्टेट में अलग अलग हो सकते हैं। हो सकता है आपके स्टेट में एक या दो स्टेप कम हो या फिर एक या दो स्टेप ज्यादा हो। तो जो भी यहाँ पर स्टेप आपके स्टेट में कंपलसरी उन सभी को आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो सिंपली यहाँ पर आपको फिलहाल कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको अपना लर्निंग लाइसेंस नंबर डालना होगा, जिसके बाद अपने लर्निंग, अ, परमानेंट लाइसेंस के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले हम आगे का प्रोसेस में आपको बताऊं आपको दो इंपॉर्टेंट बात बता दूंगा। पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, थोड़ा सा भी अगर आपने स्टेप मिस कर दिया तो आपको काफी प्रॉब्लम जा सकती है इसको अप्लाई करने में। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, आपको सबसे पहले अपना लर्निंग लाइसेंस नंबर डालना होगा। आपका जो लर्निंग लाइसेंस बन चुका है वो नंबर यहाँ पर आपको डालना है, अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, देन यहाँ पर आपको ओके बटन पर क्लिक करना है। अब मैं एक आपको इंपॉर्टेंट चीज बता दूं कि जो अपना लर्निंग लाइसेंस नंबर यहाँ पर आप डालेंगे तो आपको बहुत ध्यान रखना है। जैसे कि आपका लर्निंग लाइसेंस नंबर डला हुआ है आपके लाइसेंस में, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर आपको डालना है। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर आप देख सकते हैं R J fourteen space slash zero triple zero one two three four slash two thousand seventeen. तो इसी तरह से आपको भी डालना है। अगर आपके एप्लीकेशन नंबर में बीच में कहीं पर स्पेस है तो आपको भी यहाँ पर स्पेस देना है, उसके बाद यहाँ पर उसको आपको एंटर करना है। डिटेल्स डालने के बाद यहाँ पर आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे। ओके करते ही आपके सामने इस तरह का पेज आएगा, जहां पर आपने जो अपना लाइसेंस अप्लाई किया था उसमें कौन कौन सी व्हीकल क्लास आपने ऐड किए हुए थे उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो कर रहा है। तो इसको सिंपली आप ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। देन यहाँ पर आपके सामने आपका जो एप्लीकेशन है वो ओपन होकर आ जाएगा। कुछ इस तरह से यहाँ पर आपकी जो डिटेल्स हैं ऑलरेडी फिल्ड हैं, जो भी यहाँ पर आपने अपने लर्निंग लाइसेंस में डाला हुआ था सारी जानकारी यहाँ पर ऑलरेडी आ चुकी है, जैसे कि आपका नाम, आपका फादर नेम, यहाँ पर आप कुछ भी करेक्शन नहीं करना है, आपका gender, date of birth, age, place of birth, आपका क्वालिफिकेशन, ब्लड ग्रुप, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपकी ऑलरेडी आ चुकी है। अगर कोई इन्फॉर्मेशन आपकी यहाँ पर फिल नहीं है और उसमें आप करेक्शन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप करेक्शन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सभी ऑप्शन में करेक्शन नहीं होता है, कुछ ही ऑप्शन इसमें आप करेक्शन कर सकते हैं। अब नीचे यहाँ पर हम बात करें व्हीकल क्लास की, किस क्लास के लिए आप परमानेंट लाइसेंस के लिए अप्लाई करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए, जैसे कि लर्निंग में आपने जो भी क्लासेस यहाँ पर ऐड की हुई थी, जैसे कि हमने टू व्हीलर का और फोर व्हीलर का यहाँ पर ऐड किया हुआ है, तो अब मैं चाहूँ तो यहाँ पर दोनों ही क्लास का परमानेंट लाइसेंस बना लूं या फिर दोनों में से किसी एक क्लास का अपना परमानेंट लाइसेंस बना सकता हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं कोई भी क्लास को ऐड नहीं कर सकता। केवल यहाँ से आप रिमूव कर सकते हैं, ऐड नहीं कर सकते हैं। जो क्लास आपने अपने लर्निंग लाइसेंस में डाली होंगी वही क्लास आपको अपने ड्राइविंग लाइसेंस में डालना होगा। तो फिलहाल यहाँ पर हम दोनों क्लास सेलेक्ट कर लेते हैं। राइट एरो में क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो हमारी क्लास है वो आपके राइट हैंड साइड बॉक्स में जाएंगी। तो यहाँ पर हम टू प्लस फोर के लिए अप्लाई कर रहे हैं। व्हीकल क्लास सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है self declaration as to medical fitness, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। तो जैसा कि आप अपने लर्निंग लाइसेंस में फिजिकल फिटनेस फॉर्म फिल करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से आपको अपने ड्राइविंग लाइसेंस में फिजिकल फिटनेस फॉर्म फिल करना होगा। काफी आसान है, यहाँ पर आपको सभी ऑप्शन में नो करना है, केवल सेकंड ऑप्शन में आपको यस करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर ये आपसे पूछ रहा है कि आपको दौरे पड़ने की बीमारी, इस पर हमने नो कर दिया है। देन आपसे पूछ रहा है कि आपको दोनों आंखों से बराबर देखते तो हमने यहाँ पर यस कर दिया है। फिर थर्ड ये आपसे पूछ रहा है कि आपने एक्सीडेंट में अपने हाथ या पैर खोए हुए हैं, तो यहाँ पर हमने नो कर दिया है। उसके बाद ये पूछ रहा है आपसे कि आपको नाइट ब्लाइंडनेस है, तो यहाँ पर भी हमने नो कर दिया है। उसके बाद ये पूछ रहा है क्या आपको कम सुनाई देता है, तो यहाँ पर भी नो करेंगे। और सबसे लास्ट ये आपसे पूछ रहा है कि आपको ऐसी बीमारी है जो आपकी ड्राइविंग को अफेक्ट कर सकती है, तो यहाँ पर भी हमने नो कर दिया। उसके बाद सबसे लास्ट में आपको चेक बॉक्स में टिक करना है। Then यहाँ पर आपको सबमिट की बटन पर क्लिक करना है, ओके करना है, तो आपका जो फिजिकल फिटनेस फॉर्म है यहाँ पर फिल हो जाएगा। Then यहाँ पर आपको बैक की बटन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपकी सारी डिटेल्स फिल हो चुकी हैं। आप सिंपली यहाँ पर आपको सबमिट का बटन दिख रहा है तो इस पर आप सबमिट की बटन पर क्लिक करेंगे। Then यहाँ पर आपको आपका एड्रेस शो हो रहा है जो कि आपने फिल किया था। इसको वेरीफाई करने के बाद अगेन यहाँ पर आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे। ओके करते ही आपके सामने इस तरह से कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आएगा, तो इसको आप यहाँ से ओके कर देंगे। अब यहाँ पर आपका जो फॉर्म है वो फिल हो चुका है। अब इसका एप्लीकेशन फॉर्म अगर आप डाउनलोड या फिर प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको राइट हैंड साइड ऑप्शन मिल जाता है एप्लीकेशन फॉर्म प्री फिल्ड, तो इस पर क्लिक करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है प्रिंट एक्नॉलेजमेंट, तो इस पर क्लिक करके आप इसका एक्नॉलेजमेंट भी प्रिंट कर सकते हैं। फिलहाल इसको हम प्रिंट नहीं कर रहे हैं, हम सबसे लास्ट में आपको बताएंगे कि सारे एप्लीकेशन आपको जो भी आरटीओ लेकर जाने हैं, कौन कौन से एप्लीकेशन आपको प्रिंट करने हैं। मैं लाइन से आपको सब कुछ एक बार में प्रिंट करके दिखाऊंगा। फिलहाल यहाँ पर स्क्रॉल करके आप नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर आपको नेक्स्ट का बटन दिख रहा है, तो सिंपली यहाँ पर आपको नेक्स्ट की बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके सामने आपका एक एप्लीकेशन नंबर आ चुका है, आपकी डेट ऑफ बर्थ आ रही है। यहाँ पर आपको ये जो कैप्चा कोड दिखाया जा रहा है, कैप्चा कोड डालकर सबमिट की बटन पर क्लिक करना है। सबमिट करते ही आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। अब यहाँ पर आपके एप्लीकेशन का स्टेटस शो किया जा रहा है, तो यहाँ पर कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करना है, जैसे कि फिल एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर हमने कंप्लीट कर लिया है। सेकंड ऑप्शन आपके पास आ रहा है upload documents to be done by the applicant, तो यहाँ पर सबसे पहले हमें डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। उसके बाद यहाँ पर फी पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है, तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद हमें इसका फीस पेमेंट करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ पर आप प्रोसीड की बटन पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर आपका application number, date of birth आ रहा है, इसको आप यहाँ पर सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा, तो इसको यहाँ पर आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे। जिसके बाद आपके सामने इस तरह से डॉक्यूमेंट अपलोड वाला पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, यहाँ पर देखिए आपको डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में क्लिक करना है। यहाँ पर हमारे सामने दो ऑप्शन आ रहे हैं, एज प्रूफ और एड्रेस प्रूफ। आपके केस में हो सकता है कि यहाँ पर आपसे आपका लर्निंग लाइसेंस भी अपलोड करने के लिए बोला जा रहा हो, तो ऐसी कंडीशन में आपको अपना लर्निंग लाइसेंस भी यहाँ पर सिलेक्ट करके और उसको अपलोड करना होगा। तो फिलहाल यहाँ पर हमारे सामने हमारे केस में दो ही ऑप्शन आ रहे हैं, तो यहाँ पर हमें केवल एज प्रूफ और एड्रेस प्रूफ अपलोड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एज प्रूफ अपलोड करेंगे, तो उसके लिए यहाँ पर हमें एज प्रूफ सेलेक्ट करना होगा। डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं आपका डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए, एज प्रूफ के लिए। तो जैसे कि यहाँ पर हमारे पास आधार कार्ड है तो हम आधार कार्ड अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर सिंपली आपको आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। डॉक्यूमेंट टाइप सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको इशूड बाय का ऑप्शन मिल रहा है। आपका जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हैं वो किसके द्वारा इशू किया गया, जैसे कि यहाँ पर हम आधार कार्ड अपलोड कर रहे हैं तो आधार कार्ड में हम UIDAI डाल देंगे, या फिर जो भी आप डॉक्यूमेंट डाल रहे हैं तो वो किसके द्वारा इशू किया गया वो यहाँ पर आप डाल देंगे। Then यहाँ पर आपको इशू डेट डालना है, किस डेट में डॉक्यूमेंट इशू किया गया है। तो अगर आप आधार कार्ड अपलोड कर रहे हैं तो आपको आधार कार्ड में इसका इशू डेट देखने को मिल जाएगा, और अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पर आप डाउनलोड डेट भी डाल सकते हैं, कोई बहुत बड़ा इशू यहाँ पर नहीं है।
उसके बाद यहाँ पर आपको वो फाइल अपलोड करना होगा जो भी डॉक्यूमेंट आपने सेलेक्ट किया है। जैसे कि हमने आधार कार्ड सेलेक्ट किया है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने से पहले एक बात मैं आपको बता दूं कि जो भी फाइल यहाँ पर आप अपलोड कर रहे हैं उसका मैक्सिमम साइज यहाँ पर 500 केबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। डॉक्यूमेंट आप जेपीजी या फिर पीडीएफ किसी भी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर चूज फाइल में क्लिक करके आपको डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपलोड की बटन पर क्लिक करना है। अपलोड करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको कंफर्म करना है, उसके बाद यहाँ पर आपका जो डॉक्यूमेंट है वो फाइनल अपलोड हो पाएगा। तो यहाँ पर आपको कंफर्म की बटन पर क्लिक करना है। कंफर्म करने के बाद यहाँ पर नीचे अगर आपका डॉक्यूमेंट आ जाता है इस तरह से, यहाँ पर देखिए ग्रीन कलर से टिक हो गया है और आपका डॉक्यूमेंट स्टेटस सेव दिखा रहा है, तो मतलब यहाँ पर हमारा पहला डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पर हम सेकंड डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे बिल्कुल उसी तरह से, जैसे कि यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शन आ रहा है एड्रेस प्रूफ का। तो जैसे यहाँ पर आपका एक डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा तो यहाँ से एक ऑप्शन अलग हो जाएगा और आपके पास बचे हुए ऑप्शन जो रहेंगे वो यहाँ पर आएंगे। तो यहाँ पर हम एड्रेस प्रूफ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद एड्रेस प्रूफ में आप क्या डालने वाले हैं तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। एड्रेस प्रूफ में भी यहाँ पर हम आधार कार्ड लगाने वाले हैं। आप भी यहाँ पर एड्रेस प्रूफ और एज प्रूफ में दोनों में ही आधार कार्ड लगा सकते हैं। कंफर्म करने के बाद जैसे ही आपके सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड हो जाएंगे तो आपके सामने इस तरह का मैसेज आएगा, all documents are uploaded successfully. अगर आपके केस में कोई और भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जैसे कि learning licence, तो वो सेलेक्ट करके यहाँ पर आपको अपलोड कर लेना है। जैसे ही हमारे सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे तो सिंपली यहाँ पर आपको नेक्स्ट की जो बटन दिख रही है इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब अगेन यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर शो हो रहा है, आपका डेट ऑफ बर्थ शो हो रहा है। ये जो कैप्चा कोड आपको यहाँ पर शो हो रहा है, ये कैप्चा कोड डालकर यहाँ पर आपको सबमिट की बटन पर क्लिक करना है। सबमिट करने के बाद आप वापस से यहाँ पर स्टेटस वाले पेज में आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए हमारा फिल एप्लीकेशन कंप्लीट हो गया है, अपलोड डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो गया। लास्ट स्टेप हमारा बचा है फी पेमेंट। तो यहाँ पर अब हमें इसका फीस पेमेंट करना होगा। ये भी आपको यहाँ पर ऑनलाइन ही आप कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर प्रोसीड की बटन पर क्लिक करना है। प्रोसीड करने के बाद ये आपको पेमेंट पेज में रिडायरेक्ट कर देगा। अब यहाँ पर देखिए हम टू प्लस फोर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर परमानेंट लाइसेंस के लिए मध्य प्रदेश में एक हजार चौहत्तर रुपये इसकी फीस होती है। तो ये फीस हमें पे करना है। फीस पे करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हम एस बी आई ई पे का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद ये कैप्चा कोड डालकर पे नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अगेन पेमेंट पेज डिस्प्ले हो रहा है, तो यहाँ पर आप चेक बॉक्स पर टिक करेंगे। प्रोसीड फॉर पेमेंट का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने सारे ऑप्शन आ चुके हैं। आप debit card, credit card, internet banking, UPI, PhonePe, Google Pay, Paytm किसी भी माध्यम से इसका पेमेंट कर सकते हैं या फिर कोई भी वॉलेट से आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर इसका पेमेंट हम इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से करने वाले हैं तो ये ऑप्शन हम सेलेक्ट करेंगे। Then यहाँ पर आपके सामने सभी बैंक, यहाँ पर केवल आपको एसबीआई शो किया जा रहा है, बट यहाँ पर नीचे आपको ऑल बैंक्स का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सभी बैंक की लिस्ट मिल जाएगी। तो जिस भी बैंक से आप इसका पेमेंट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर इसका पेमेंट हम एसबीआई से कर रहे हैं तो ये बैंक हमने सेलेक्ट कर लिया है।
उसके बाद यहाँ पर हम पे नाउ की बटन पर क्लिक करेंगे। पे नाउ की बटन पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा एसबीआई के लॉगिन पेज पर। तो यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालकर इसका जो पेमेंट है वो कंप्लीट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि आपका जो पेमेंट है यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। आप पेमेंट कंप्लीट हो जाने के बाद इसका जो रिसिप्ट है यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हैं। नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा click here for print receipt, यहाँ पर क्लिक करके इसका आप रसीद यहाँ से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम होम की बटन पर क्लिक करेंगे। तो अब यहाँ पर मैं आपको अपने एप्लीकेशन का स्टेटस बताता हूँ कि आपका एप्लीकेशन अभी कंप्लीट हुआ है या फिर नहीं हुआ है, फिर अभी कुछ और भी आपको यहाँ पर करना बाकी है। तो यहाँ पर आपको देखिए ऑप्शन मिल जाएगा होम पेज में एप्लीकेशन स्टेटस का, तो इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, अपना डेट ऑफ बर्थ डालकर, कैप्चा कोड डालकर सबमिट की बटन पर क्लिक करना है। सो गाइज यहाँ से अपने एप्लीकेशन का आप लेटेस्ट स्टेटस चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा जो एप्लीकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। सारे स्टेप यहाँ पर हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपके केस में कोई और स्टेप यहाँ पर पेंडिंग है तो आपको पहले उसको कंप्लीट करना होगा। हो सकता है कि आपके केस में यहाँ पर आपको स्लॉट बुक करने का ऑप्शन आ रहा हो, अपॉइंटमेंट लेने का ऑप्शन आ रहा हो, तो यहाँ पर आपको यहीं से आपको ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आप क्लिक करके अपना अपॉइंटमेंट या फिर स्लॉट आप बुक कर सकते हैं। फिलहाल हमारे केस में हमारा जो एप्लीकेशन है कंप्लीट फिल हो चुका है। अब मैं आपको आगे का प्रोसेस बताऊंगा कि ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के बाद आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आरटीओ लेकर जाना है, कौन कौन से फॉर्म यहाँ पर आपको लेकर जाना है और उसके बाद कैसे यहाँ पर आरटीओ में आपका टेस्ट होगा और कैसे आपका जो लर्निंग लाइसेंस बन के आपको रिसीव हो पाएगा। तो सब कुछ मैं आगे आपको बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पर हम चलते हैं इसके होम पेज पर। अब यहाँ पर मैं इससे पहले आपको आगे का प्रोसेस बताऊं, यहाँ पर आपको दो तीन चीजें जानना बहुत जरूरी है। जैसे कि अगर अपने एप्लीकेशन आप कंप्लीट कर रहे हैं और इनकेस अगर आपका जो एप्लीकेशन है वो आधा ही फिल होता है तो उस कंडीशन में अगर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है तो यहीं पर आपको देखिए ऑप्शन मिल जाता है अपलोड डॉक्यूमेंट, इस पर क्लिक करके आप अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद अगर अपने एप्लीकेशन का आप स्टेटस देखना चाहते हैं तो वो मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पर ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाता है एप्लीकेशन स्टेटस, तो यहाँ पर क्लिक करके अपने एप्लीकेशन का आप स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको अपॉइंटमेंट बुक करने का ऑप्शन है तो यहीं पर आपको ऑप्शन मिल जाता है अपॉइंटमेंट्स का, तो इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर स्लॉट बुक या फिर अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने जैसा कि आपको बताया था कि आपको मैं आपके एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करने का पूरा प्रोसेस बताऊंगा लाइन से, तो यहाँ पर देखिए आपको एक और ऑप्शन मिल रहा है प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म। अब यहाँ पर आपको आरटीओ जाने से पहले सभी एप्लीकेशन प्रिंट करके रख लेना है। कौन कौन से एप्लीकेशन आपको प्रिंट करना है सब मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए यहाँ पर सबसे पहले आपको प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, जो कि अभी आपका ड्राइविंग लाइसेंस का एप्लीकेशन नंबर जनरेट हुआ है, वो एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको डाल देना है। एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद नीचे आप देख सकते हैं आपके सामने काफी सारे ऑप्शन आ रहे हैं। Application form pre filled, Print form one, print form one A, print acknowledgement, print slot acknowledgement और प्रिंट पेमेंट रिसीप्ट। तो यहाँ पर जो भी ऑप्शन आपका ओपन हो रहा है, जो भी प्रिंट यहाँ पर निकल रहा है, सभी कुछ आपको प्रिंट कर लेना। जैसे कि यहाँ पर हम एप्लीकेशन फॉर्म प्रीफिल्ड की बात करें, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपने जो एप्लीकेशन की फॉर्म फिल किया हुआ है उसका कंप्लीट यहाँ पर फॉर्म फिल जो प्रिंट है वो आ जाएगा। तो इसको आपको पूरा प्रिंट कर लेना है। उसके बाद फॉर्म वन अगर आपको निकालना है तो फॉर्म वन पर आप क्लिक करेंगे, इसके बाद आपका जो फॉर्म वन है उसका पीडीएफ ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके ओपन हो रहे हैं वो सब आपको यहाँ पर प्रिंट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर फॉर्म वन ए की बात करें, इस पर हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आ रहा है this form is not required for the requested transaction, मतलब यहाँ पर हमको ये फॉर्म जरूरी नहीं है, तो इसको आप यहाँ पर ओके कर देंगे। उसी तरह से यहाँ पर आपको अपना प्रिंट एक्नॉलेजमेंट यहाँ से आप निकाल सकते हैं। उसके अलावा अगर आपने स्लॉट बुक किया हुआ है तो उसका रसीद यहाँ से आप निकाल सकते हैं, अपने पेमेंट रसीद यहाँ से आप निकाल सकते हैं। तो ये सभी यहाँ पर जो एप्लीकेशन प्रिंट करने के ऑप्शन आ रहे हैं, जो भी यहाँ पर ओपन हो रहे हैं सबको आपको प्रिंट कर लेना है। प्लस यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड और अपनी पासपोर्ट साइज फोटो लेकर आपको आरटीओ ऑफिस जाना है। आरटीओ ऑफिस जाकर आपको अगर आपने टू व्हीलर के लिए अप्लाई किया है तो वहां पर आपको अपना व्हीकल ड्राइविंग टेस्ट देना होगा। अगर आपने टू व्हीलर के लिए अप्लाई किया है तो आपको टू व्हीलर चलाकर दिखाना होगा। अगर आपने फोर व्हीलर के लिए अप्लाई किया हुआ है तो वहां पर आपको फोर व्हीलर चलाकर दिखाना होगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आपको ड्राइविंग आना चाहिए, तभी यहाँ पर आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो बन पाएगा। और दोस्तों एक बात मैं आपको और बता दूं कि जब आप टेस्ट देने के लिए जाएंगे तो आपको वहां पर अपना व्हीकल लेकर जाना है, क्योंकि सभी स्टेट के आरटीओ में व्हीकल अवेलेबल नहीं होता है। तो अगर आपके आरटीओ में व्हीकल अवेलेबल नहीं है तो ऐसी कंडीशन में आपको अपना व्हीकल वहां पर लेकर जाना होगा। जाने के बाद आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स वहां पर सबमिट करना है, आपकी फोटो क्लिक करवाना है, साइन करना है और जो आपका ड्राइविंग टेस्ट है वो वहां पर देना है। सारा प्रोसेस करने के बाद आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो लगभग 15 से 20 दिनों के अंदर आपको आरटीओ ऑफिस से या फिर बाय पोस्ट आपके होम एड्रेस पर आपको रिसीव हो जाता है।
सो गाइस, ऐसे अपना परमानेंट लाइसेंस आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आपको सारा process A to Z clear कर दिया है। अभी भी अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं डेफिनेटली आपका जवाब कमेंट सेक्शन में हर बार देता हूं और आगे भी देता रहूंगा। तो फिलहाल दोस्तों परमानेंट लाइसेंस का कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है और सारा प्रोसेस आपको समझ में भी आ गया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ऑफकोर्स अगर ऐसे ही वीडियोस आप आगे भी देखना चाहते हैं तो। फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। मैं अंकुर चलता हूं, आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसे किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching this video.